आपने देखा होगा कि कई शहरों या कस्बों के नाम में गंज, पुर, बाद या आबाद जैसे सफिक्स जुड़े होते हैं। Suffix in the sense like प्रत्यय, अगर मैं हिंदी में बात करूँ तो प्रत्यय, इंग्लिश में बात करूँ तो सफिक्स, जो कि बाद में जुड़ जाता है। जैसे कि hazratganj, दरियागंज, गाजियाबाद, हैदराबाद, moradabad, अहमदाबाद, kanpur, nagpur. सो यहाँ पे आप देख रहे हैं पीछे कुछ ना कुछ सफिक्स जुड़ा है। Hello my friends, welcome back to my channel P C S Warrior. मैं हूं आपकी friend Aarti. So today I want to tell you something interesting in this video. If you are new, please subscribe my channel and please share my this video ताकि और भी लोग समझ सके interesting facts के बारे में। सो, मेरे चैनल पे आप देख सकते हैं मैं कुछ interesting facts के साथ गवर्नमेंट एग्जाम के कुछ कंटेंट भी देती हूँ। हालांकि जो मैं अब ये वाला वीडियो दे रही हूँ ये भी हिस्ट्री से ही रिलेटेड है। So let we start this video. Okay friends, देखिए बहुत सारे आपने शहर और गांव के नाम सुने होंगे। ओके, भारत विविधताओं से भरा देश है। यहाँ करीब चार सौ तिरपन भाषाएं बोली जाती हैं, मगर उत्तरी, मध्य, पूर्वी और पश्चिम भारत में कई बड़े शहर, जिले या फिर कस्बों में एक बात कॉमन आपने ज़रूर देखा होगा, यह उनके नाम के पीछे लगाया जाने वाला शब्द यानी कि पुर, आबाद या फिर बाद या फिर कह सकते हैं गंज है, है ना। इन तीनों शब्दों का एक अपना ही एक इतिहास है, एक अपना ही एक हिस्ट्री है जो कि काफ़ी रोचक है। देश के कुछ बड़े शहर जैसे कि kanpur, nagpur, उदयपुर, jaipur, जोधपुर, जबलपुर, <laughs> रायपुर एंड बहुत सारे हैं। सो, एक चीज़ आपने कॉमन ज़रूर देखी कि लाइक कुछ ग्रुप्स ऐसे हैं जिसमें पुर लगा है, कुछ ग्रुप्स ऐसे हैं जिसमें कि गढ़ लगा है, कुछ ग्रुप्स ऐसे हैं जिसमें कि लाइक बाद लगा है, यानी कि आबाद से ही वो सफिक्स बना है बाद में। ऐसे ही जैसे कि इलाहाबाद, गाज़ियाबाद, हैदराबाद, moradabad, अहमदाबाद एंड firozabad, इन शहरों के नाम में आपने क्या देखा कॉमन बाद। यह चीज़ आपको बाद या फिर आबाद दिखाएगी, दर्शाएगी, ठीक है। ऐसे ही सैकड़ों शहर यानी कि बहुत सारे शहर आपको देखने को मिलेंगे जिनमें इन दोनों सफिक्स या फिर और भी बहुत सारे सफिक्स हैं, प्रत्यय का इस्तेमाल किया जाता है। आपने नोटिस किया होगा। इसके साथ ही कुछ शहरों के नाम के पीछे गंज भी लगा होता है, लेकिन लोगों को इसका मतलब नहीं पता है और यह सदियों से बस ऐसे ही चला आ रहा है। दरअसल पुर एक sanskrit शब्द से बना है। चलो यहाँ पे हम सबसे पहले बात करेंगे पुर की। तो पुर यानी कि सफिक्स है पुर, इसका मतलब होता है किला। जैसे कि आप कोई किला घूमने जाते हैं ना, फोर्ट घूमने जाते हैं, तो आप कह सकते हैं कि आप पुर पे जा रहे हैं घूमने। <laughs> ओके, सो ये जो वर्ड का जिक्र हमें ऋग्वेद से मिलता है, इसे भारत का सबसे प्राचीन ग्रंथ माना जाता है। ऋग्वेद में पुर शब्द उन जगहों के लिए इस्तेमाल होता था जो या तो कोई शहर थे या फिर कोई किला हुआ करते थे। अब आपको पता चल गया होगा ना कि शब्द कितना पुराना है ये पुर। ऋग्वेद को करीब पंद्रह सौ ईसा पूर्व का ग्रंथ माना जाता है, यानी कि आज से करीब पैंतीस साल पैंतीस सौ साल पुराना ग्रंथ। आगे चलकर हमारे देश में कई शहरों के नाम ऐसे ही पड़े पड़ते गए और इवन चेंज भी होते गए कहीं कहीं पे।
चलिए पुर के बारे में हम और कुछ जानते हैं। प्राचीन काल में ऐसे कई शहर थे, प्राचीन काल समझ रहे हैं ना, बहुत साल पुराना, जिनके नाम के पीछे पुर लगा होता था। उदाहरण के लिए अगर हम बात करें तो वो है महाभारत महाभारत काल में हस्तिनापुर। इस शहर में पुर शब्द इस्तेमाल किया गया था। अब समय बहुत ही भले ही बीत गया हो, भले ही ये समय चला गया हो, लेकिन इस परंपरा को आज भी इसका पालन किया जा रहा है। इसी कड़ी में आगे चलकर जब हम देखेंगे मिडवल इंडिया में, यानी कि बीच वाले भारत में आएंगे, मध्य भारत में, तो देखने को मिलता है कि जब किसी राजा को कोई शहर बसाना होता था तो अपने नाम के आगे अक्सर पुर लगा देते थे, अपने ही नाम के आगे। यानी उन्हें क्या है ना कि फेमस होने का बड़ा शौक हुआ करता था, तो वो अपने ही नाम के आगे पुर लगाना बहुत ही शान समझते थे। जैसे राजस्थान के jaipur को राजा जय सिंह ने बसाया था तो उनका नाम पड़ गया jaipur. kanpur का नाम ऐसे ही एक संचेदी के राजा हिंदू सिंह ने kanpur रखा था, क्योंकि वह खुद को भगवान कृष्ण यानी कि कान्हा का वंशज मानते थे। तो ऐसे ही देखिए आप पुराने ज़माने में भी पुर का एंड आज के ज़माने में भी पुर यूज़ होता है कहीं ना कहीं। kanpur हो गया है ना, जैसे मैंने एग्जांपल दे दिया। चलिए हम बात कर लेते हैं गंज के बारे में। इसके साथ ही आपने कई शहरों या कस्बों के नाम में एक और सफिक्स देखा होगा, जैसे कि गंज। उदाहरण के लिए लखनऊ में hazratganj पड़ता है, दिल्ली में दरियागंज और मलकागंज पड़ता है। क्या आपको पता है कि इन नामों के में जो लिखे जाने वाले जो गंज है, जो सफिक्स है, जो पीछे से लग रहे हैं गंज, इसका क्या मतलब होता है? एक्चुअली जो गंज लग रहा है पीछे से, यह शब्द की उत्पत्ति इंडो ईरानियन लैंग्वेज के ग्रुप में मीडियन लैंग्वेज में देखने को मिलता है। उस समय इस शब्द को खजाने, यानी जो जो हम कहते हैं ना कि खजाना रखना, खूब सारे हीरा मोती वगैरह रखना, रखने वाली जगह का इस्तेमाल किया जाता था खजाने के लिए। sanskrit में इस उस समय में इस शब्द को खजाना रखने वाली जगह के लिए इस्तेमाल किया जाता था। फिर जैसे जैसे टाइम बदलता गया, इस शब्द को और भी जगहों पर यूज़ किया जाने लगा। वैसे sanskrit में भी गंज का शब्द मिलता है, जिक्र होता है। माना जाता है कि यह शब्द sanskrit के गज शब्द से निकला है और फिर आगे चलकर इस शब्द के और भी नए नए मतलब बनते चले गए। उस दौरान इस शब्द का इस्तेमाल मंडी या बाजार वाली जगहों के लिए किया जाने लगा था, जहां खूब भीड़ भाड़ हो और शोर शराबा, बहुत सारा खूब सारा शोर शराबा हो। उस समय में जिन जगहों पर बाजार लगते थे उस स्थान को भी गंज कहा जाने लगा। उदाहरण
उदाहरण के लिए दिल्ली के दरियागंज में पहले दरिया के किनारे यानी यमुना नदी के किनारे बाजार लगता था। ऐसे में इसे दरियागंज कहा जाने लगा, क्योंकि यमुना नदी है, जस्ट उसके बगल में बहुत बड़ा मार्केट लगता था और बहुत शोर शराबा होता था, इसलिए वहाँ पे बोल दिया गया दरियागंज। ठीक ऐसे ही दिल्ली में एक और सदर बाजार है, जहाँ पर एक जगह डिप्टीगंज पड़ती है। आज भी यहाँ पर बर्तनों का बाजार बहुत ज़्यादा लगता है।
इस तरह कस्बों में गंज बाजार या फिर भीड़ भाड़ इलाकों वाले में जुड़ा होता है, जहां पर बहुत सारा शोर होता है, फिर भी भीड़ भाड़ होती रहती है। चलिए अब हम बात करते हैं आबाद शब्द का मतलब, यानी कि भारत में बहुत ऐसे शहर हैं जिनके नाम के पीछे आबाद यानी कि बाद लगा होता है। ऐसा क्यों लगा होता है ये जानते हैं। जैसे कि इलाहाबाद, moradabad, हैदराबाद और पाकिस्तान में भी इस्लामाबाद व बांग्लादेश में भी है एक जलालाबाद। तो इन शहरों में जो आबाद शब्द लिखा होता है वो असल में एक फारसी शब्द है। इस शब्द में आब यानी कि जो आब का मतलब यानी पानी होता है, पानी यानी कि बहता हुआ पानी, ठीक है। अगर इस पूरे शब्द का मतलब निकाला जाए तो इसका मतलब होता है एक ऐसी जगह जहां पर आसपास पानी मौजूद हो, इस पानी की मौजूदगी से फसल उगाई जा सके, यानी कि खेती की जा सके, यानी कि खेती अच्छे से की जा सके। तो इसका मतलब यह हुआ कि यह जगह रहने लायक हो। उदाहरण के लिए moradabad शहर रामगंगा नदी के किनारे पड़ता है, इसलिए इसका नाम आ, नाम के पीछे आबाद लिखा मिलता है। गंगा नदी के किनारे बसे इलाहाबाद के नाम में भी इसलिए आबाद शब्द या फिर आबाद सफिक्स का यूज किया जाता है, यानी कि प्रत्यय का यूज किया जाता है। हालांकि इतिहासकार ये भी कहते हैं कि मुगल काल में बादशाहों ने अपने नाम के साथ शहरों का नाम भी रखना शुरू कर दिया था। अरे वो उन्हें फेमस होना था ना इसलिए, और इस नाम के पीछे आबाद लगाना शुरू कर दिया। इससे एक तरफ जहां वहां के लोग लोगों को जगह के नाम को लेकर नई पहचान मिल जाती थी, वहीं मुगल मुगलों का ना एक छाप भी उस जगह पर रह जाता था। इसका उदाहरण यू पी के firozabad जिले में देखने को मिलता है। इस शहर के नाम को मुगल बादशाह फिरोज शाह के नाम पर इसका नाम रखा गया था। सो, देखिए, सब लोग अपने नाम के आगे कुछ ना कुछ लगा के अपने नाम को फेमस कर देते थे पहले के ज़माने में, बट अब ऐसा नहीं होता है। हाँ, अभी भी होता है, जो लोग बहुत ही साहस से अपने अपने देश के लिए कुछ अच्छा काम करते हैं तो उनके नाम पे भी कुछ ना कुछ रख दिया जाता है। So these all are a history related to history. So friends, if you like this video please share with your friends. अगर आप uh, किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करें ना तो ये बहुत अच्छा एक क्लू मिल जाएगा आपको हिस्ट्री से related. Okay, so so friends, I hope ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा एंड uh, आगे और भी अच्छे अच्छे वीडियोस मैं लेकर आऊँगी एंड साथ में कंटेंट भी, यानी कि जो U P S C and state P C S level के जो एग्जाम्स कंटेंट है वो मैं आपके साथ बिल्कुल शेयर करूंगी।
So friends,
Till then take care, bye bye and मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में interesting facts के साथ या फिर एक अच्छे कंटेंट के साथ। So bye bye friends.
so.